आप सभी को मेरा नमस्ते। मैं abhishek ojha आप सभी का Bihar Yoddha पे स्वागत करता हूँ। कल के नोटिफिकेशन के बाद काफ़ी बच्चे इस चीज़ को लेकर चिंतित हैं कि सर टीसीएस क्वेश्चन कराएगा, और काफ़ी सारी यूट्यूब पे वीडियोज़ भी बन चुकी है कि सर टीसीएस क्वेश्चन कराएगा, टीसीएस क्वेश्चन कराएगा तो डिफ़िकल्ट कराएगा, टीसीएस का लेवल अलग रहेगा, टीसीएस क्या कराएगा, क्या टीसीएस ऐसा तो नहीं है कि मैथ का सिलेबस बदल देगा। हम टीसीएस के एग्ज़ाम दिए हुए हैं, मैं जितना भी एग्ज़ाम पास किया हूँ वो टीसीएस ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराई है, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो, चाहे सीएचएसएल हो, चाहे एसएससी सीपीओ हो, चाहे कोई भी अदर एग्ज़ाम जितना मैंने पास किया अपने पूरे जीवन में, वो सब टीसीएस के द्वारा कंडक्ट किया गया। टीसीएस का एक छोटा सा पैटर्न होता है, उस पैटर्न को हमने पकड़ लिया था और वही पैटर्न पकड़ने की वजह से मैं जितने एग्जाम हुए उसमें से मैंने 100% मार्क्स में स्कोर किया, मैथ्स में स्कोर किया। मैं सीजीएल में 3 बार 190 प्लस किया क्योंकि मैं टीसीएस को पैटर्न को पकड़ लिया। सीएचएसएल में 50 में 50 किया। तो उस सारी पैटर्न को एनालाइज करना है आपको, यूट्यूब के वीडियोज को देख के परेशान नहीं होना है कि कोई रैंडम फर्जी यूट्यूबर आता है और दो चार बातें बोल जाता है। उनकी बातें सुनो जिन्होंने टीसीएस के एग्जाम को देखा है, एनालाइज किया है, निकाला है। मैं आपको एक एनालिसिस शेयर करता हूं। अगर मैं बात करूं तो बीएसएससी दो एग्जाम लेता है, एक बीएसएससी लेता है इंटर लेवल, बीएसएससी लेता है इंटर लेवल, और एक लेता है ग्रेजुएशन लेवल, यही लेता है ना, जिसको हम लोग सीजीएल बोलते हैं। अब आगे की बातों को ध्यान से सुनना। एसएससी भी दो एग्जाम लेता है, एक लेता है सीएचएसएल जो कि इंटरमीडिएट लेवल पर होता है, और एक लेता है सीजीएल जो कि ग्रेजुएशन लेवल पर होता है। मैं उसी से कंपेयर कर देता हूं कि अगर एसएससी सीएचएसएल का जो लेवल होगा उस सेम लेवल में इंटर लेवल का रख ले रहा हूं, और जो एसएससी सीजीएल का लेवल होगा उस सेम लेवल में बीएसएससी सीजीएल का रख ले रहा हूं। अगर मैं इसमें लेवल रख लिया कि ये मेरा क्या है, एसएससी सीएचएसएल के लेवल के बराबर कल को पूछा जाएगा, और ये मेरा एसएससी सीजीएल के लेवल के बराबर कल को पूछा जाएगा। इससे हार्ड तो नहीं जाएगा क्योंकि भारत के जो सबसे अच्छे एग्जाम में कंसिडर किया जाता है वो एसएससी सीजीएल कंसिडर किया जाता है, और इससे जितने भी टॉप मोस्ट पोस्ट बनते हैं इसी से बनते हैं। इसको मिनी आईएएस कहा जाता है, मतलब यूपीएससी के बाद बेहतर पोस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट में सबसे बेहतर पोस्ट सीजीएल से ही मिलता है। और उसी से मैंने सीबीआई का पोस्ट भी लिया था, इसमें मैंने 3 बार टोटल निकाला भी हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि छोटी सी बात समझना, अगर सीएचएसएल का लेवल है मैथ्स का तो यहाँ पे भी 25 सवाल आते हैं प्री में, और यहाँ पे भी 25 सवाल आते हैं प्री में। बस इस सवालों के 3 तरीके से बांट दो। 3 तरीके कैसे होते हैं देखो, 3 तरीके। एक हो जाएगा आपका इजी, और एक हो जाएगा आपका मॉडरेट और एक हो जाएगा आपका डिफिकल्ट। डिफिकल्ट सेम तीन तरीके से आप इस चीज को यहां पे भी बांट दो, यहां पे भी बांट दो, सेम तरीके से हमने यहां पे भी बांट दिया, हमने इस 25 को भी बांट दिया। अब क्या होगा, जो सीजीएल लेवल होगा उसमें दो चार सवाल थोड़ा डिफिकल्ट आता है और जो सीएचएसएल लेवल होगा उसमें थोड़ा कम होता है। टीसीएस का एक और पैटर्न है, मैं आपको दोनों चीज बताता हूं। पहले मान लेते हैं कि इसमें क्या होगा, 12 से 18 सवाल इजी आएंगे, 4 से 6 सवाल मॉडरेट आएंगे और 2 से 3 सवाल डिफिकल्ट आएंगे। अगर आप ओवरऑल एवरेज निकालोगे, मान लो इसमें 16 सवाल पूछ दिया, इसमें से 5 सवाल पूछ दिया, इसमें से 4 सवाल पूछ लेगा, 2 से 4 सवाल लिख देता हूं। या फिर हो सकता है 18 के 18 इजी पूछ दे, 4 यहां से मॉडरेट पूछ दे और 3 यहां से डिफिकल्ट पूछ दे। और मैंने एक एवरेज डेटा लिखा है कि लगभग इसके इसके बीच में रहेगा। बात किया जाए सीजीएल का, तो यहाँ थोड़े इजी सवालों का संख्या कम कर दिया जाता है, क्योंकि ये नौकरी 4600 ग्रेड पे की नौकरी होती है और यहाँ पे सैलरी अस्सी बिरासी हज़ार स्टार्ट होता है, तो अच्छे पोस्ट के लिए थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। तो आप इस चीज़ को समझिएगा मेरे भाई, पूरा ईमानदारी से जो अनुभव किया हूँ एग्जाम में वही चीज़ें समझा रहा हूँ, बिना अनुभव की कोई चीज़ आप बोल ही नहीं सकते। हमने paper को पास किया है, paper को एक्सपीरियंस किया है, एक बार नहीं दसहन बार paper को टॉप किया है, तो मैं उस एक्सपीरियंस को आपको साझा कर रहा हूं। देखो क्या होता है एक्सपीरियंस, यहीं पे आपको समझ जाओगे कि छपरी यूट्यूबर और एक्सपीरियंस टीचर में क्या डिफरेंस है। अब मैं यहाँ पे सीजीएल का बात कर रहा हूँ। सीजीएल में क्या होगा, 10 से 12 सवाल इजी आएंगे, 8 से 10 सवाल आपके मॉडरेट आएंगे और 4 से 8 सवाल आपके डिफिकल्ट आएंगे। अब देखो ये अलग अलग डिपेंड करता है। मान लो इसमें 12 इजी पूछ दिया, 8 मॉडरेट पूछ दिया, 4 डिफिकल्ट पूछ दिया। कल को 10 इजी पूछा, 8 ही आपका मॉडरेट पूछा और 7 डिफिकल्ट से पूछ दिया। ये एक रेंज बताया गया, इस तरीके से अब होगा। टीसीएस का एक और छोटा सा गेम होता है, टीसीएस एक और काम करता है, इस तरीके से सवाल पूछता ही पूछता है, वो कैलकुलेशन बहुत पूछता है, कैलकुलेशन। और मैं इस चीज को समझ रहा था कि टीसीएस कैलकुलेशन पूछता है, तो मैं कैलकुलेशन बहुत स्ट्रांग कर लिया था अपने टाइम पर। और मैं आप लोगों के लिए भी कैलकुलेशन पढ़ाया हूं। अगर आप सर्च करते हो 30 डेज कैलकुलेशन चैलेंज, तो मैंने आपको कैलकुलेशन इस तरीके से पढ़ाया है, पूरा टीसीएस ओरिएंटेड ही कैलकुलेशन पढ़ाया हूं। 30 डेज कैलकुलेशन चैलेंज पढ़ाया हूं। आप यूट्यूब पर जाइएगा, सर्च करिएगा 30 डेज कैलकुलेशन चैलेंज, तो आपको मिलेगा कि सर ने टीसीएस ओरिएंटेड हमने पढ़ा रखा है। अब देखो क्या है कि अब ये 4-8 सवाल, 2-4 सवाल को करने के लिए आपको थोड़ा सा नॉलेज बहुत अच्छा होना चाहिए, इस पे ग्रिप बहुत अच्छा होना चाहिए। इस ग्रिप के लिए आपको ढंग से मेहनत तो करना ही होता है कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, मतलब आपके कॉन्सेप्ट्स तो आते ही आते हैं, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स पार्ट है ही। कॉन्सेप्ट्स के बाद आपके कैलकुलेशन का पार्ट आता है, कॉन्सेप्ट प्लस कैलकुलेशन। इसके बाद एक और चीज़ आती है, मैंने आपको कॉन्सेप्ट पढ़ा दिया है, मैंने आपको कैलकुलेशन पढ़ा दिया है। कोई बच्चा सवाल पूछेगा सर कॉन्सेप्ट कब पढ़ा है? मेरे भाई मेरे यार, आपको कितनी बार बताऊं, मैथ ही नहीं रीजनिंग का भी कॉन्सेप्ट मैं पूरा पढ़वा रहा हूं अपने Bihar Yoddha चैनल पे। और Bihar Yoddha आप लोगों के वजह से है। आज Bihar Yoddha 1,24,000 बच्चों का परिवार हुआ, इसमें आपका पूरा पूरा सपोर्ट है। और मैं जीके का पीडीएफ तैयार करवा रहा हूँ, जीके का टीचर लेकर आ रहा हूँ, जी साइंस का टीचर लेकर आ रहा हूँ, साइंस की क्लासेस तैयार करा रहा हूँ। आप लोगों के लिए हम लोग हर तरीके से खड़े हैं। BSSC के लिस्ट में नाम आपका होना चाहिए, बस इस लेवल का जज्बा और जुनून आपके अंदर होना चाहिए। आपके अंदर आग दहकते रहना चाहिए कि हमें इस साल पोस्ट लेना है, एग्जाम आएगा, मैं नौकरी पे जाऊंगा, मैं एग्जाम देने जाऊंगा और फिर मेरा सिलेक्शन होगा। ये आपकी खुद के अंदर दिमाग में चलते रहना चाहिए दिन रात एक ही चीज़। मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा रखा हूं, अगर आप देखोगे तो कंप्लीट मैथ्स इन 45 आवर्स, इसमें टोटल 60 घंटे का क्लास मिलेगा। इसमें सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपका कवर है, एक एक पॉइंट आपका कवर है। आप देखोगे तो हर एक चैप्टर 8 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे की लंबी लंबी क्लासेस देकर 12-12 घंटे की 4 वीडियो, 48 घंटा और 12 घंटे की प्रैक्टिस, 60 घंटा। और सेम इसी तरीके से आपको 60 घंटा मैथ के बाद 35 घंटा रीजनिंग का भी क्लासेस आ रही है। 35 घंटे रीजनिंग का एक क्लास आपका आज से 3-4 दिन पहले आ चुका है, जिसको 16,000 प्लस बच्चे देख चुके हैं। 6 दिन पहले आया है। एक क्लास कल आपको एक बज के बारह मिनट पे मिल जाएगा इसका सेकंड पार्ट, और उसके 5 दिन बाद इसका थर्ड पार्ट मिल जाएगा। 3 पार्ट में मैं आपका रीजनिंग खत्म करा दूंगा। उसके बाद मैं आप लोगों के लिए रीजनिंग के 750 क्वेश्चंस प्रोवाइड कराऊंगा, 750 क्वेश्चंस प्रोवाइड कराऊंगा रीजनिंग के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट। अब देखो आप मैथ और रीजनिंग के कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, आपको कैलकुलेशन के लिए 30 डेज कैलकुलेशन चैलेंज करके पढ़ लिए। अब आपको बचता है सर, अब जो डिफिकल्ट सवाल आते हैं उसका प्रैक्टिस कहाँ से करें? तो आपके डिफिकल्ट क्वेश्चन के प्रैक्टिस के लिए मैं मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करवाऊंगा, और ऑलरेडी मैंने 20-25 मॉक टेस्ट करा रखा है और मॉक टेस्ट कराऊंगा। अब ये मॉक टेस्ट कब से स्टार्ट होगा, कैसे स्टार्ट होगा, इसके लिए मैं आपको आपसे पूछता हूं, भाई आप बताओ कब से स्टार्ट करें। और मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा प्यारा सा टारगेट देता हूं कि अपने Bihar के भाई इतना तो हमारे लिए कर ही सकते हैं। और जिस दिन इस वीडियो पे 5000 लाइक्स कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद मैं आके आपको डेट अनाउंस कर दूंगा कि मैं इस तारीख से आपके लिए मॉक टेस्ट स्टार्ट करूंगा। और सिर्फ मैथ्स का ही नहीं, रीजनिंग का भी मॉक टेस्ट स्टार्ट करूंगा। मैथ्स प्लस रीजनिंग 75 में 75 हमारा होगा। Bihar Yoddha का यही नारा होगा कि 75 क्वेश्चन मैथ्स के और रीजनिंग के जो BSSC में पूछा जाएगा, और 75 क्वेश्चन हम लोगों का सही होना चाहिए, एक भी सवाल हमें मिस नहीं करना है।
इस तरीके से आपको कॉन्सेप्ट के बाद, कैलकुलेशन के बाद प्रैक्टिस भी अच्छे लेवल पे करा देंगे और आपका एक भी सवाल छूटेगा नहीं। आशा करता हूँ हमारी वीडियोज आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आप हमारे Bihar Yoddha को जितना हो सकते शेयर करिए, Bihar Yoddha को Subscribe करिए, अपने परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाइए और ज़्यादा से ज़्यादा मदद करिए हर बच्चों तक पहुंचाने में। हर एक Bihar के बच्चा जो biharssc की तैयारी करता है उसे Bihar Yoddha से जोड़िए। मैं आप लोगों के साथ हूँ, हमेशा आपके लिए क्लासेस लेकर आया हूँ, हमेशा आपके लिए फ्री पीडीएफ लेकर आया हूँ और भी लंबी क्लासेस लेकर आऊँगा, मॉक टेस्ट लेकर आऊँगा। जो आपको चाहिए कमेंट करिए, मैं हर एक तरह से आपके साथ हूँ। मिलते हैं आगे के वीडियोज़ में, अभी के लिए टाटा बाय बाय। और ज़्यादा दूसरे के चक्कर में मत पड़ो, टीसीएस का पैटर्न यही है, टीसीएस इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो चलिए बाय बाय सभी को।